अस्सलाम वालेकुम, मैं Tajamul sir. इस वीडियो में हम एक्सरसाइज 7.1 का जो पहला क्वेश्चन है उसका पहला पार्ट करेंगे। आपसे पहला पार्ट कह रहा है कि लाइन ए बी, यह है आपकी लाइन ए बी, और लाइन सी डी, यह है लाइन सी डी, ये इंटरसेक्ट कर रहे हैं आपस में कहाँ पे, पॉइंट ओ पे। फिर ये कह रहा है सच दैट ए सी, ये जो ये वाली लाइन है ए सी, ये पैरेलल है डी बी के, ठीक है, दैट्स ये लाइन इस लाइन के पैरेलल में है। इसको थोड़ा यहाँ से एक्सटेंड कीजिए, यहाँ से भी इसको एक्सटेंड कीजिए, एक्सटेंड कीजिए यहाँ से भी। ये दो लाइंस आपस में पैरेलल हैं। फिर ये कहता है कि angle C A B is equal to 35 degree. Angle C A B यानी ये वाला एंगल, ये कितना है, 35 degree. Angle C A B is equal to 35 degree. ये बीच का जो अल्फ़ाबेट है ए, यही डिनोट करता है एंगल को। इसी तरह फिर ये कहता है कि angle C D B is equal to 55 degree. यहाँ पे जो बीच का लेटर आ रहा है वो क्या है, डी, ये वाला एंगल सी डी बी, ये एंगल आपका आ रहा है 55। आपको निकालना है एंगल बी ओ डी यानी ये वाला एंगल। अब आपको क्या करना है, मैं आपको यहाँ पे शॉर्टकट करूँगा क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको ये पिक पे दिखाया है। चलिए देखते हैं। सिंस ए बी क्या है, एक ट्रांसवर्सल। ट्रांसवर्सल क्यों है, क्योंकि ये लाइन ए बी इन दो पैरेलल लाइंस को इंटरसेक्ट कर रही है एट बी एंड ए, ठीक है, दो डिफरेंट पॉइंट्स पे। तो जो ये ट्रांसवर्सल लाइन एंगल्स बनाएंगी, ऑल्टरनेट एंगल्स, ये एक एंगल है और ये दूसरा, इनको कह, कहते हैं ऑल्टरनेट एंगल्स, ये इक्वल होते हैं। सो, जो ये एंगल बी होगा ना यहाँ से, ये होगा 35 डिग्री। क्या होगा, 35 degree. A B is transversal, therefore angle A is equal to angle B is equal to 35 degree. ये एंगल इसके बराबर होगा, क्यों, ऑल्टरनेट एंगल्स हैं। अब देखिए आप लीजिए ये वाला triangle, triangle D O B, इसमें डी भी पता है आपको, बी भी पता है आपको, ओ निकलेगा। कैसे निकलेगा, हमें पता है sum of angles of a triangle is equal to 180 degree, that is angle D plus angle B plus angle O is equal to 180 degree. Angle D किसके बराबर है, ये एंगल प्लस ये एंगल प्लस ये एंगल, ये किसके बराबर होता है 180 डिग्री। 55 प्लस 35 55 degree plus 35 degree plus angle O is equal to 180 degree. ये आपका आएगा 90 plus angle O is equal to 180 degree. Therefore angle O हमें निकालना है, ये O है यहाँ पे, ये आपका आएगा 180। इस 90 को लीजिए राइट साइड की ओर, ये बनेगा माइनस नाइन्टी। ये आपका आएगा 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री। ये आपका आएगा, जब आप 180 को 90 कम करोगे तो वो आपका आएगा 90 डिग्री। जो एंगल ओ होगा वो होगा 90 डिग्री। ये आपका पहला पार्ट हुआ कंप्लीट।